तो इस वीडियो के टाइटल and फर्स क्लिप से आपको इतना तो समझ में आये हो गया कि इस ये वीडियो किस बारे में होने माला है देखी सही फॉन का सेलेक्शन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो हम पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं अब सही फॉन से मेरा मतलब है कि अपने फॉन्टेंट and टार्गेट ओडियन्स के हिसाब से बट उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसे पेयर करना यानि जोड़े बनाना अब हर क्रियेटिव में एक heading, sub heading and description तो होता ही होता है और आपने heading के लिए font select कर लिया है and sub heading के लिए कुछ समझे नहीं आ रहा है description की तो बात ही छोड़ो तो उस case में आप कौन sub font यूज़ करेंगे खैर इसका कोई perfect answer नहीं है ये totally depend करता आपके content and target audience पे for example अगर आप एक gaming poster बना रहे हैं तो उसका heading है वो 80% time एक display font के साथ जाएगा and बाकी के content को serif या sans serif में रख सकते हैं बट वही अगर आप कुछ fashion के लिए create कर रहे हैं तो महाँ पे script display या modern serif font के साथ normal sans serif या serif font को यूज़ कर सकते हैं तो सव बात की एक बात यह है कि आपको font का selection जानते हैं and उसके साथ कौन सा font जाएगा यह आपके content and target audience पे depend करता है जैसे अगर कोई premium brand है तो उसके लिए serif का thin style या modern sans serif यूज़ कर सकते हैं अब modern font के बारे में किसी next video में बात करेंगे और वहीं अगर कोई सस्ता brand है तो तो उसके लिए तो आपको already पता ही है कौन सा font यूज़ करना है तो सब मिला के यह बात है कि font का use आप उसी हिसापस करेंगे जिस हिसापसे आपके target audience and content है I hope यहां तक आपको सब clear होगा लेकिन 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 अगर आप अभी एक beginner हैं तो मेरा यही suggestion रहेगा कि आप एक ही font की super family के साथ जो है घर बसा लें मतलब joint font family जिसमें आप extra light के साथ bold and light के साथ extra bold use करेंगे यहां तक तो ठीक है लेकिन अगर पूरा heading ही एक sentence बनके आ गया तो तो फिलहाल मैं इतना बता सकता हूं कि अगर ऐसा कुछ होता है तो जो की होना ही है तो उस case में heading को दो पार्ट में break करें एंड उसके नीचे sub heading और description लिख दे और यह tricks हर font के साथ apply होता है चाहे वो serif हो sense serif हो script हो या हो display अगर सीधा सीधा बोलू तो आपका content and target audience के हिसाब से आपका font का selection होगा और font pairing के साथ थोड़ा time spend करो ताकि वो आपको खुद को समझने का मौका दे एंड इसके साथ typography के कुछ और भी tips and tricks हैं जो कि आपके design में आपके creative में चार चांद लगा सकते हैं बट वो किसी और वीडियो में वीडियो पसंद आया तो like करें, share करें एंड नेक्स वीडियो में मिलने के लिए अगर new है तो चैनल को subscribe कर लें